इंडियन इंस्टिटूट आफ एक्सेलेंस दोस्तों नमस्कार मैं मुक्योज जोशी चेर्मेन आफ इंडियन इंस्टूट आफ एक्सेलेंस एक काणी मैंने सुना था नेश्टनल जेयोग्राफी के ऊपर वो कवर स्टोरी आया था काणी यह था कि एक केले का पेड़ था अब केले के पेड़ का हाइट ज्यादा से ज्यादा क्या होता होगा दोस्तों तो 6 फिट होगा 7 फिट होगा 10 फिट होगा वहां पे केले का जो पेड़ दिखाया था उसका 33 या 35 फिट हाइट था उसका केले का पेड इतना उंच्छा कैसे हो सकते हैं कवर स्टूरिने उसके बाद में सारा रह्ष्च जो है वह बाहर निकाला कवर स्टोरी में ये बताया गया कि ये केले का पेड़ जो रहा है वो 33 फीट हाइट पे कैसे पहुँचा क्योंकि अंजाने में बोलो या गलती से बोलो उस फार्मर ने उस केले के पेड़ के आजू बाजू में नारियल के पेड़ लगा दिया थे अब धिरे धिरे सनलाइट मिलता गया नारियल के पेड़ बड़े होते गए नारियल के पेड़ 30-35-40 फीट पहुचते गए और उसके साथ साथ केले के पेड़ को भी सनलाइट कम मिलने की वज़ा से केले के पेड़ भी अपनी हाइट को बढ़ाते गए और ऐसे करते करते केले का पेड़ जो है वो 33 feet के उपर में पहुंच गया दोस्तों यह मिसाल में इसलिए देना चाहता हूं कि अगर एक निर्जीव जिसको आपन बोल सकते हैं एक पेड़ पौधे को भी अगर सत्संग का असर आता है तो हम और आप एक सजीव इंसान है दिमाग चलाने वाले इंसान है तो आप सोचो कि अगर पौजिटिव लोगों के साथ अगर हम जादा से जादा रहे तो हमारा तरक्की कितना हो सकता है और हमारी हाइट कितनी उपर जा सकती है दोस्तों इसी सिलसिले में 12 जन्वरी 2017 को नया साल शुरू हुआ है नये साल के अंदर में हम सभी का एक मकसद रहता है एक तार्गेट रहता है कि हम सभी लोग MDRT है डबल MDRT, COT, TOT यह सब चीजे अच्छीव करने के पीछे रहते हैं तो उसी सिलसिले में दोस्तों और कई ऐसे हमारे दोस्त है जो इस लेवल को टच नहीं कर पा रहें तो ऐसे हमारे दोस्तों के लिए 12 जन्वरी को विरला मातो श्रील ओडिचोरियम मुंबई के अंदर एक बहुत बड़ा यग्य रखा है इसके अंदर शायद पहली वार इतियास में आयोई के इतियास में 12 एक ही दिविजन के टॉप 12 एजेंट्स टॉप 12 एच्छीवर्स एक ही प्लेटफोर्म के उपर में आ रहें दोस् 200 से MDRT करने वाले एजेंट है तो ऐसे 12 एजेंटों के साथ में आम लोग यह प्रोग्राम ला रहे हैं अगर मैं स्पीकर के नाम बता हूं आपको तो फल जी भाई धुलिया जो पालनपूर से बिलॉण कर रहे हैं हमारे जो दूसरे स्पीकर है वो विश्नु भाई प्रजा से नॉन स्टोप MDRT और एक छोटे से गाउं से बिलॉण कर रहे शायद वह जिस गाउं से बिलॉण कर रहे उस गाउं का पॉपुलियशन 15-20,000 से जादा नहीं होगा उसी तरह से अमारे बदरेश पटेल है जो इडर से बिलॉण कर रहे हैं गिरिज भाई है दर्मेंद्र जोशी है फालवुन सुतार है राकिष पटेल है जो विस्णनगर से विलोंग रहे है खलपेश शाह है जितेंद्र पटेल हो गंधीनगर सेीलाग कर रहे है ज obsessed प्रजापति है प्रफूल पटेल है आयोई में बरसों से आ रहे हैं बरसों से वो लोग काम कर रहे हैं बरसों से एंस नस को मैं पहचानता हूँ दोस्तों इन 12 लोगों की नस नस बाहर निकाल के किस तरह से एक successful agent बनना पूरा दिन आप MDRT कैसे करना उसके ख्याल उसके आइडियाज यह सब चीज़े आपको इस प्रोग्राम के अंदर में आपको मिल सकता है और डेफिनेटली आप 12 तारीक को आप भी आईए आपके दोस्तों तक भी ये वीडियो पहुंचाईए और एक अच्छा सा माहोल से हम लोग इस प्रोग्राम की शुरुवात करें नए साल की हम लोग शुरुवात करें इस प्रोग्राम को हो सकता है हम लोग लाइव टेलिकास्ट करने का सोच रहे अगर यह लाइव टेलिकास्ट हो गया दोस्तों तो आपको इसकी लिंक दी जाएगी आपको इसका जो भी पैमेंट होगा वो पैमेंट चार्च देना पड़ेगा दोस्तों ये प्रोग्राम मैंने बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव ने इससे मैंने बनाया है इस प्रोग्राम की लागत बहुत है लेकिन सिर्फ वन फूल डे इंक्लूडिंग लंच और इंक्लूडिंग टी एंड ब्रेकफास आपको सिर्फ ग्यारा सो पचास ये ग्रूप बुकिंग का फिगर मैं बता रहा हूं ग्यारा सो पचास उर्पे में आपको ये सिट अवेलेबल हो सकती है जल से जल अपनी सिट बुक कराईए औ और वहां पर आपके दोस्तों को भी वहां पर रिक्रमेंटि कीजिए दन्यवाद कि अजये थे जिए भी वहां पर लोगर में आपके लिए खेंटि